नमस्कार। अगर आपको यह बोल दिया जाए कि मात्र 10 सेकंड है आपके पास और आपको अपनी और अपने परिवार की जान बचानी है तो आप क्या करेंगे? जी हाँ, मुद्दा बहुत ही कठिन है और खतरनाक है, लेकिन यह सच्चाई भी हो सकती है। सच्चाई इसलिए कि जो वर्तमान परिस्थितियाँ हैं उनको ध्यान में रखते हुए हमेशा इसके लिए हमें तैयार रहना चाहिए। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Rajkumar swami और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल युवा भारत की शान। तो दोस्तों, आज मुद्दे की बात इसलिए चल रही है इसमें, यानी 10 सेकंड के विषय की, कि यूक्रेन और रूस के बीच में विवाद चल रहा है और बहुत सी बातें होती है कि परमाणु बम के बारे में। तो आज हम चर्चा करेंगे कि परमाणु हमले से हम कैसे बचाव कर सकते हैं खुद का। भगवान ना करे कि ऐसा कभी हो जाए, क्योंकि जैसे भारत और पाकिस्तान के बीच में भी तनाव चलता रहता है, भारत और चीन के बीच में भी तनाव चलता रहता है। अगर ऐसी नौबत कभी आ जाए तो हमें क्या करना चाहिए? हमारे देश में यह नहीं बताया जाता है। अभी पिछले एक महीने पहले जब अमेरिका में एक ऐसा कोई मॉक ड्रिल किया गया था, वहाँ के बच्चों को लेकर के, यानी बच्चों के साथ में भी ये मॉक ड्रिल हुआ था, स्कूलों में मॉक ड्रिल हुआ था, सब जगह पे ये मॉक ड्रिल हुआ था। और स्विट्जरलैंड एक मात्र ऐसा देश है पूरे विश्व में कि वहाँ पर अगर परमाणु हमला भी कहीं कोई देश कर देता है तो सबसे ज़्यादा सुरक्षित जगह विश्व में इस समय एकमात्र स्विट्जरलैंड है, जहाँ पर जितनी जनसंख्या है उससे ज़्यादा की जनसंख्या में उन्होंने शेल्टर होम बना रखे हैं, यानी बेसमेंट बना रखे हैं। वहाँ की सरकारें जो है, जहाँ जब भी आप मकान बनाओगे तो उससे पहले एक आपको यानी आदेश देगी कि मकान के नीचे आपको एक बेसमेंट बनाना बहुत ज़रूरी है। तो दोस्तों, अभी चर्चा करते हैं हम, यानी परमाणु बम अगर कहीं पे डाल दिया जाए तो, अगर सोचिए आप, भगवान ना करे ऐसा कुछ हो, अगर भारत और पाकिस्तान के बीच में अगर कोई तनाव चल रहा है और ऐसा लग रहा है कि युद्ध के हालात हैं, तो सबसे पहले तो आपको एक काम करना होगा। अगर आप किसी बड़े शहर में रहते हैं, जैसे बॉम्बे है, दिल्ली है, जयपुर है, कोलकाता है, हैदराबाद है, अगर आप ऐसे शहर में रह रहे हैं तो सबसे पहले तो आप उस शहर को छोड़ दीजिए, क्योंकि परमाणु बम जो गिराने का जहां भी कोई भी अगर जगह होगी तो वो बड़े शहरों पे गिराएंगी, यह बात एक निश्चित बात है। दूसरी बात यह है कि अगर आप परमाणु बम जहां पे गिरता है तो इसका एक सबसे बड़ा यह है कि 5 किलोमीटर का एरिया तो आप समझ लीजिए कि वहां पे तो कुछ बचेगा नहीं। जब वहां पे तो आप चाहे कहीं भी होंगे, आपके पास में इतना मौका नहीं होगा कि आप यानी बच जाएंगे। 5 किलोमीटर में तो सब कुछ तबाह हो जाएगा। अब भगवान का अगर आपके प्रति कुछ प्यार है तो अगर आप पाँच किलोमीटर से बाहर हैं उसकी रेंज से, तो आप सोच सकते हैं। फिर भी आपको इतना कम समय मिलेगा कि आपको अपने घर के बेसमेंट के अंदर जाना पड़ेगा। अब जितना जल्दी हो सके आप अपने घर के बेसमेंट के अंदर चले जाइए, या कोई मेट्रो स्टेशन है जहाँ पे मेट्रो स्टेशन क्योंकि बहुत गहराई में होते हैं, तो आप जहाँ कहीं भी मेट्रो स्टेशन है तो वह उसके अंदर भी आप मेट्रो का जो सिस्टम चल रहा है आप वहाँ पे भी जा सकते हैं, क्योंकि सबसे सेफ वहाँ पे है। भारत में सिर्फ एक यानी भारत के राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री यानी बड़े-बड़े नेताओं के लिए और भारतीय सेना के लिए ऐसे बेसमेंट बनाए गए हैं, और कहीं पे भी पूरे देश में ऐसे कोई बेसमेंट नहीं है। अब आप अपने घर के बेसमेंट में मान लो जा रहे हैं तो आपको ज़रूरी चीज़ें, जैसे ही मान लो कोई ऐसी संभावनाएं होती है युद्ध वगैरह की, तो ऐसा पंद्रह या बीस दिन का आपको राशन तैयार रखना चाहिए, सबसे बड़ी बात ये है। दूसरा, एक रेडियो आपके पास में होना चाहिए, क्योंकि बाकी संचार व्यवस्थाएं पूरी जो होती है वो ठप हो जाएगी। अगर कहीं पे परमाणु हमला हुआ है तो वहाँ की संचार व्यवस्थाएं ऑटोमेटिकली ठप हो जाएगी। एकमात्र रेडियो ऐसा साधन बचेगा कि जहाँ से आपको यह पता चलेगा कि मदद कहाँ पहुँची है और कब तक आपके पास मदद पहुँच जाएगी। तो आप पंद्रह या बीस दिन का राशन रखें। जैसे ही परमाणु हमला कहीं पे होता है और आप यानी पाँच किलोमीटर की रेंज से बाहर हैं, तो आप बेसमेंट के अंदर घुसेंगे। बेसमेंट के अंदर अगर आप जाएंगे तो जाते ही सबसे पहले आपने जो कपड़े पहन रखे थे बाहर, उन कपड़ों को आप खोल दीजिए और उन कपड़ों को ऐसे लिफाफा आप पास में रखेंगे कि आप उनको पैक कर दीजिए, ताकि जो रेडिएशन होगा वो उन कपड़ों से आपके अंदर नहीं आए। और जितना जल्दी हो सके आपके पास में अगर व्यवस्था है पानी की तो आप स्नान कर लीजिए। आप अगर स्नान करेंगे, अगर आपके पास साबुन या शैम्पू है तो उससे रगड़ेंगे बिल्कुल भी नहीं। एक चीज का ध्यान रखना, जब भी आप स्नान करेंगे तो बिल्कुल भी शरीर को रगड़ेंगे नहीं, क्योंकि रेडिएशन जो है वो सीधा आप पानी डालेंगे तो उससे क्या होगा कि रेडिएशन यानी हट जाएगा। अगर आप रगड़ेंगे तो वो रेडिएशन शरीर के अंदर प्रवेश करेगा। दूसरा चीज एक और ध्यान रखना है, आपके पास रेडियो है, आप किसी भी स्थिति में कैसी भी चाहे कितनी भी विकट स्थिति आ जाए तो आप यानी घर से बाहर नहीं निकले, यानी बेसमेंट से बाहर मत निकले जब तक आपको यह महसूस नहीं हो, जब तक आपको यह पता नहीं चले कि हाँ हमारे लिए मदद पहुंच गई है, क्योंकि रेडिएशन का प्रभाव बहुत ज़्यादा रहता है और बहुत दिनों तक रहता है। आज हमने हिरोशिमा और नागासाकी पर जहाँ पर देखा था, परमाणु हमला एक ऐसा यानी खतरनाक हमला होता है इस मानव जाति के लिए, मैं कहता हूँ एक कलंक के समान होता है परमाणु हमला।
1945 में जब हिरोशिमा और नागासाकी पर अमेरिका ने जो बम गिराए थे, उसका प्रभाव आज भी जापान के ऊपर है और जिन शहरों पर बम गिराए गए थे, उन शहरों पर वहाँ के आसपास के रहने वालों के वहाँ पे आज भी बच्चे जो हैं वो विकलांग पैदा होते हैं। यानी 1945 से लेकर के और आज का आप समय देख सकते हैं कि लगभग 80 साल होने को जा रहे हैं, लेकिन यानी वहाँ पर आज भी परमाणु हमले का जो दंश है वो वहाँ की जनता आज भी झेल रही है। तो दोस्तों, मानव जाति को अगर बचाना है तो सबसे पहले तो यही है कि प्यार से रहना होगा और दूसरा, अगर कुछ ऐसा होता है तो आपको मैंने जो जानकारी दी है उसका अपने ख्याल रखें। कभी भगवान ना करे ऐसा कुछ हो जाए तो ऐसी यानी आप अपना, एक और बताऊं आपको, अगर आप अपना नया मकान बना रहे हैं, कुछ निर्माण कर रहे हैं, तो भविष्य को ध्यान में रखते हुए एक बेसमेंट का निर्माण जरूर करें। शायद वो बेसमेंट आपको बचा सकता है। बहुत से देशों में ऐसे यानी नियमों का पालन करना चालू कर दिया गया है और जल्द ही ये आपको भारत में भी देखने को मिलेगा कि हमें हमारे घर में एक बेसमेंट कैसे और क्यों बनाना चाहिए। तो दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। बहुत कम लोग जो हैं सब्सक्राइब कर रहे हैं, जबकि वीडियो इतने अच्छे हैं, ये समझ में नहीं आता। जय हिंद, जय भारत।